Good morning viewers, welcome to back our channel. आज मैं लेकर आई हूँ बिल्कुल ही नए से टिप्स जो आज से पहले आपने नहीं देखे होंगे। वीडियो बहुत ही यूज़फुल है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का यूज़फुल वीडियो। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। पहली यूज़फुल टिप मेरे लड्डू को लेकर है। त्योहारों का सीज़न आ चुका है और हर घर में ना मिठाइयाँ लड्डू बनते ही हैं, तो हमारे घर में भी आज ना लड्डू बन रहे हैं। पर अक्सर लड्डू बनाते वक्त ऐसा होता है कि लड्डू बहुत ज़्यादा हाथों में चिपकता है। स्पेशल जो बिगनर है उनको ये टिप बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो थोड़ा सा आपको घी लेना है और घी को ना इस तरीके से हाथों में लगा लेना है। उसके बाद में ही आपने लड्डू वाले मिश्रण में हाथ लगाना है। यानी कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो लड्डू बहुत सारा ना हमारे हाथों में चिपक जाता है। पर अगर आप घी की एक पतली सी परत अपने हाथों में लगा लेते हैं तो जो लड्डू है या जो भी आप मिठाई बना रहे हैं वो आपके हाथों में ज़्यादा चिपचिपी नहीं होगी, क्योंकि इसमें गुड़ या चीनी डाली ही जाती है जिसकी वजह से लड्डू बहुत ज़्यादा चिपचिपे होते हैं। तो इन्हें बनाना अच्छा नहीं लगता है बहुत सारों को। तो आप ना ये वाला ट्रिक ज़रूर ट्राई आउट करिएगा। और जैसे मेरे हाथों से मैं लड्डू बना रही हूँ इस तरीके को अगर आप अपनाते हैं तो एक ही टाइम पर आप काफ़ी सारे लड्डू बना सकते हैं। यानी कि एक लड्डू आपको थोड़ा थोड़ा बाइंडिंग करना है और दूसरे हाथ से हल्का हल्का उसको शेप देना है। ऐसे करते रहने से आपकी जो लड्डू बनाने की स्पीड है वो भी बढ़ेगी और आपको लड्डू बनाने के लिए किसी और की हेल्प नहीं लेनी पड़ेगी। तो देखिए जैसे कि मैं सीधे हाथ से लड्डू को थोड़ा थोड़ा शेप दे रही हूँ और उल्टे हाथों से हल्का हल्का उसे दबा रही हूँ तो वो बिल्कुल ही गोल लड्डू बनके रेडी हो गया है। आप मेरे हाथों को देख सकते हैं। इसी तरीके से आपने लड्डू को बनाना है। आप बिगनर है ना तो ये वाला ट्रिक आपके बहुत काम आएगा। आपको सीधे हाथ से जो आपका हाथ राइट या लेफ्ट है उससे हल्का हल्का लड्डू को दबाना है, यानी शेप देना है और दूसरे हाथों में इसको ठीक कर लेना है। चलिए बढ़ते हैं अगले यूजफुल हैक के लिए। तो नींबू हर घर में आते हैं और नींबू का यूज़ हम बहुत तरीके से लेते हैं, पर नींबू को ऐसे ही अगर हम फ्रिज में रख दें तो ये बहुत जल्दी ना संकुचन हो जाते हैं, यानी सूखने लग जाते हैं। तो आपने क्या करना है, इस नींबू पर हल्का सा ना ऑयल ग्रीस करना है या हल्के से ऑयल की कोटिंग करना है। कोई सा भी तेल ले सकते हैं जो भी आप खाने में यूज़ करते हैं। आप घी भी ले सकते हैं, सरसों का तेल भी ले सकते हैं या मीठा तेल जो भी आप लेते हैं वो वाला तेल लेना है और हल्की सी एक परत जैसी इसके ऊपर चढ़ा देना है। इसके बाद में महीनों तक आप इस नींबू को रखिए फ्रिज में, आपको कभी भी ना नींबू सूखने को नहीं मिलेगा। यानी ऐसा होता ही है जब नींबू को हम सिंपल इसी तरीके से रख देते हैं ना तो नींबू बहुत जल्दी सूखने लग जाते हैं, यानी हम इसका यूज़ भी नहीं ले पाते हैं और नींबू सूख जाता है। तो इस यूज़फुल ट्रिक को आप ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। महीनों तक नींबू स्टोर करने के लिए ये मुझे आज तक का सबसे यूज़फुल ट्रिक लगता है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगला यूज़फुल टिप आपको ज़रूर पसंद आने वाला है, क्योंकि हर घर में ना चीनी का यूज़ किया जाता है, गुड़ का यूज़ किया जाता है, यानी मीठेपन के लिए हम इसे यूज़ करते ही हैं। पर अक्सर आपने देखा होगा इसके आसपास ना कभी लाल चींटी तो कभी काली चींटी तो कभी किसी तरह का कॉकरोच ना भागता ही रहता है, क्योंकि मीठा है। तो आपने लेना है टिश्यू पेपर, इस तरह का कोई सा भी पेपर या न्यूज़पेपर भी चलेगा, आपको लेना है और इसमें यूज़ करना है लौंग का, जो हमारे गर्म मसालों में लौंग यूज़ होता है ना, इसी लौंग का हमने यूज़ करना है और इसको अच्छे से इस टिश्यू पेपर में फोल्ड कर लेना है। उसके बाद में आपने इसे चीनी के डिब्बे में रखना है। डायरेक्टली भी आप रख सकते हो, पर कभी कभार क्या होता है, हम कभी स्वीट बना रहे होते हैं, कभी चाय बना रहे होते हैं या कभी दूध में ही चीनी मिला रहे होते हैं, तो क्या होता है ये लौंग उसमें चला जाता है। इसलिए मैंने यहाँ टिश्यू पेपर का यूज़ करा है ताकि इस तरीके से इसकी हल्की हल्की महक भी चीनी के डब्बे में आती रहे और किसी और डिशेज़ में ये जाके लौंग मिक्स ना हो। तो ये वाले ट्रिक को आप ज़रूर ट्राई आउट कीजिएगा। बहुत सारे अलग अलग तरीके आपने देखे भी होंगे। बहुत सारे तो कहते हैं इसके आसपास ना पानी की एक लेयर बना दीजिए, तब भी इस चींटी नहीं आएगी। चलो एक दिन हम ये कर सकते हैं, दो दिन कर सकते हैं, पर हमेशा के लिए छुटकारा चाहिए ना, तो लौंग वाले ट्रिक को ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा, कभी भी आपको डिब्बे में चींटी नहीं देखने को मिलेगी। अगला यूज़फुल हैक हर गृहिणी के लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, या रेस्टोरेंट में जो लोग काम करते हैं वो इस ट्रिक को यूज़ करते हैं। तो वो लोग क्या करते हैं ना, बहुत सारा धनिया एक साथ ले आते हैं और बार बार ये काम नहीं करते हैं कि वो बार बार धनिया को साफ़ करने बैठे हैं। अगर आपके घर में भी इस तरीके से धनिया आ जाता है या आप भी कभी कभार धनिया ज़्यादा ले आते हैं, क्योंकि कभी कभी ना ये बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है, स्पेशली बारिश के सीज़न में तो बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है। तो जैसे ही आपने इसे लेकर आना है, हल्के से पानी में आपने इसके जड़ वाले हिस्से को डिप कर देना है ताकि ये हरा भरा रहे। एक दिन पहले मैं इसे लेकर आई थी, मेरे पास इतना टाइम नहीं था, इसलिए मैंने इस तरीके से इसे पानी में डिप कर दिया। अगर आप हाथों हाथी मार्केट से लेकर आते हैं तो इस तरीके को आप स्किप कर सकते हैं। आप धनिया को अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या होता है, कुछ हिस्से ना इस तरीके से जड़ वाले भी होते हैं, यानी कुछ धनिया तो जड़ वाली होती है और कुछ डंठल वाली होती है सिंपल सी। तो हम यहाँ दोनों तरीके से आपको बताने वाले हैं कि इन्हें किस तरीके से लॉन्ग टाइम के लिए हरा भरा रखें और ये ख़राब नहीं हो, यानी इसकी जो पत्तियाँ हैं वो पीलेपन पे ना आए। तो जो जड़ वाले धनिया है उसको अलग कर लेना है और जो बिना जड़ वाली धनिया है उनको अलग कर लेना है। और इसके बाद में आपने क्या करना है, इसके अंदर जितना भी पानी है उसको सुखा लेना है। कोशिश कीजिएगा जब भी आप इसे मार्केट से लेकर आते हैं इसे पानी से बिल्कुल नहीं धोना है। अगर आप इसे पानी से धो देंगे तो ये लॉन्ग टाइम तक चलेगा नहीं, उल्टा सड़ गल जाएगा। तो धनिया को हमने धोना नहीं है अगर आप चाहते हैं कि ये बहुत लॉन्ग टाइम तक स्टोर करके रखना है तो। और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो जड़ वाले धनिया है इसको मैं आपको स्टोर करने का तरीका बताऊंगी। तो इस तरीके से ना जड़ वाले हिस्से को आपने इकट्ठा कर लेना है ताकि जड़ जड़ एक जगह आ जाए और पत्ते पत्ते वाले हिस्से एक तरफ आ जाए। तो इस तरीके से स्टोर करने के बाद में आपने लेना है कपड़े वाली रस्सी। आप देख सकते हैं यहाँ साइड में रबड़ भी है, इस रबड़ का हमने यूज़ नहीं करना है। रबड़ का हम यूज़ करते हैं ना तो जो इसके पतले पतले डंठल हैं ये बहुत जल्दी से सड़ने गलने लग जाते हैं। तो रबड़ का ना यूज़ करते हुए इस तरीके से कपड़े वाली रस्सी का यूज़ कीजिएगा, जैसा कि सब्जी वाले करते ही हैं। इससे क्या होता है कि जल्दी से सड़न गलन नहीं लगती है और बहुत टाइम तक ये धनिया या जो भी हरे पत्तेदार सब्जी होती है वो फ्रेश की फ्रेश बनी रहती है। इसके बाद में आपने ग्लास में पानी लेना है। पानी जड़ पानी में डीप हो, ना कि पूरा धनिया का धनिया हमने पानी में डीप करना है। सिर्फ जड़ वाले हिस्से को ही हमने पानी में डीप करना है। और लेना हमने सिर्फ कांच का ही ग्लास है, स्टील का ग्लास या किसी भी स्टील के कंटेनर नहीं लेना है, क्योंकि हमें इसे लॉन्ग टाइम तक चलाना है। और इसका पानी हर तीसरे दिन हमने बदलना है। ऐसा नहीं है कि रख दिया और ये बहुत टाइम तक चलेगा, बिल्कुल नहीं। इसका पानी हमें बदलता रहना है ताकि ये तरोताज़ा बने रहे। अगर आपको कोई सा भी पत्ती पीला दिखता है तो उसे हाथों हाथ निकाल देना है।
यहाँ दूसरा तरीका मैं बताऊँगी। यहाँ पर जो ये धनिया है ये बिना जड़ वाला है, इसका जितना पानी है वो मैंने अच्छे से सुखा दिया है। लगभग दो से तीन घंटे मैंने इस मोटे टॉवल से इसको दबा के रखा ताकि इसके जड़ में जितना भी पानी था या डंठल में वो भी अच्छे से सूख जाए। आपने लेना है प्योर कॉटन का कपड़ा। इस तरीके से जाली वाला कॉटन कपड़ा होना तो बहुत अच्छी बात है, ताकि इसमें जो हवा है वो आसपास होती रहे, यानी कि इसमें से एयर भी निकलनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि इसे किसी में पैक कर देना है और ये तरोताज़ा बना रहेगा, बिल्कुल नहीं। इस तरीके का प्लास्टिक का या किसी भी तरह का जो कंटेनर आप यूज़ करते हैं वो ले सकते हैं। मैं फ़िलहाल में ये सिंपल सी सब्जी वाली प्लास्टिक ही आपको दिखा रही हूँ। इसमें बारीक बारीक आपने होल करना है। ऑल पिन की मदद से, सुई की मदद से या सीज़र की मदद से छोटे छोटे आपने होल ज़रूर कर लेना है, ताकि जैसे मैंने आपको कहा कि इसमें से हवा आसपास होती रहनी चाहिए। इसके बाद में आप इसे फ्रिज में आराम से रख दीजिए, महीनों तक ये धनिया हरा भरा ही रहेगा। और कोशिश कीजिएगा बीच बीच में इसे चेक करते रहें। और अगर आप चाहते हो कि इसी तरीके से लॉन्ग टाइम तक ये स्टोर करें तो ये वाले ट्रिक को ज़रूर ट्राई आउट करके देखिएगा। अगला यूज़फुल हैक मेरा इस तरह के पेन को लेके, हम इनमें दूध बनाते हैं, चाय बनाते हैं, पर अक्सर क्या होता है ना ये काले हो जाते हैं। तो आज आपको ये बताना है कि आप इस काले पेन को कैसे क्लीन करते हैं बिना बर्तन लिक्विड और बर्तन धोने के साबुन के। तो आई होप ये वाला ट्रिक आज आप मुझे बताएंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं ये ट्रिक आपके साथ जरूर शेयर करूँगी। चलिए बढ़ते हैं अगले यूज़फुल हैक के लिए। जैसे ही फेस्टिवल सीज़न आते हैं हमारे घर में गिफ्ट का आना जाना बहुत ज़्यादा होता है। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं या बड़े हैं जिनको गिफ्ट्स मिल रहे हैं या गिफ्ट देते हैं तो उन्हें ये तरीका ज़रूर बताइए। अगर वो करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आराम से वो इन गिफ्ट पेपर को खोलें, क्योंकि गिफ्ट पेपर देखने में काफ़ी शाइनी होते हैं तो इसका हम बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ वैसे मैं अपने बच्चे को ही सिखा रही हूँ कि वो आराम से इसे खोले और इस गिफ्ट पेपर का यूज़ बहुत तरीके से कर सकते हैं। जैसे कि हम मार्केट से बहुत सारी चीज़ें लेकर आते हैं, उन बॉक्स को कवर करने के लिए आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप किसी और को गिफ्ट कर रहे हैं तब भी आप इन पेपर का यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप ये वाला ट्रिक आपको पसंद आया होगा, क्योंकि मैं हमेशा अपने बच्चों को ये ज़रूर सिखाती हूँ कि वो इन गिफ्ट पेपर को बिल्कुल ना फेंकें, क्योंकि ये महंगे भी होते हैं प्लस देखने में काफ़ी सुंदर होते हैं, जिनका यूज़ हमें करना ज़रूर आना चाहिए। तो यहाँ पर तो मैं फ़िलहाल मैं आपको परफ्यूम रख के बता रही हूँ। इस तरीके से अगर आप किसी को ये गिफ्ट करते हैं तो हाथों हाथ ना आप इसे घर में गिफ्ट पैक कर सकते हैं, यानी वीज़ा मार्केट जाए हुए थोड़े थोड़े से पैसे की अगर बचत हो रही है तो क्यों ना ये फ्री वाला ट्रिक ज़रूर ट्राई आउट करके देखिए। वैसे भी हम लोग इसे यूज़ करने के बाद ना अक्सर डस्टबिन में फेंक देते हैं, तो डस्टबिन में फेंकने से पहले एक बार इस तरीके से यूज़ करके ज़रूर देखिएगा, आपको अच्छा लगेगा। और ये यूज़फुल ट्रिक बच्चों को ज़रूर सिखाएं ताकि वो भी छोटी छोटी बचत करना सीखे अब भी से। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही अगली यूज़फुल वीडियो में जो आपके घर और किचन के काम को आसान बनाएगी। वीडियो आपको ज़रा सा भी यूज़फुल लगता है तो वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। देखने के लिए आपका बहुत सारा धन्यवाद।